प्यारे खोजियों, गुड़नाइट, शुरू में ही गुड़नाइट कहा गया, आप कारण जानते हैं, कि शिव हो या शाम, रातरी में जनम वता है, शिव या शाम, शाम क्रिश्न के लिए कहा गया है, रातरी शब्द से कोई बाहर की रातरी न समझ ले, क्योंकि रातरी से अर्थ अंधेरा आता है, जब शिव रातरी हुई, तब वह कैसी रातरी थी, क्योंकि तब अंधेरा भी नहीं था, रोश्नी भी नहीं थी, क्योंकि अंधेरा और रोश्नी तो मन के शित्र की बाते हैं, संसार बनने के बाद आई हुई चीजे हैं, मुर फिर भी भाशा में बताना है, तो कहा जाएगा शिव रातरी, ऐसी रात जो सदियों से चल रही थी, और एक समय ऐसा आया, कि वह रात, वह शिव रातरी, महा शिव रातरी बनी, आज हम समझ रहे हैं कि महा शिव रातरी कैसे मनाए, कैसे मनाई गई है, आज ऐसी क्या बात हम जाने, जिससे हम निमित बन पाएं, जैसे शिव निमित बने, उनमें जो गुण है, वे अगर हम अपने आप में लाएं, तो हम सच्चे बक्त बन सकते हैं, हर तिवार, हर जनम दिन कारण है आपसे मनन करवाने के लिए और इतना जोरदार मनन हो जाए कि वह आपके क्रिया में आने लग जाए तो एक एक कदम हम आगे बढ़ेंगे, समझेंगे इस रहस्य को, शिव शक्ती रहस्य को यदि स्टेश पर कोई डांस होने जा रही है, निर्त्य होने जा रहा है और जो निर्त्यकार है, डांसर है, वो इतने तीवर गती से निर्त्य करता है कि देखने वालों को उसका चहरा ही नहीं दिखाई देगा मुमेंट्स अगर बहुत फास्ट हो, तो लोग उसका चहरा देख ही नहीं पाएंगे मगर निर्त्य शिरू होने से पहले, जब वह स्टेश पर आया, तो सभी उसका चहरा देखेंगे और फिर निर्त्य चलते वक्त भी लोगों को उनका चहरा द्यान में होगा, वे पकड़ पाएंगे कि यह वही डांसर है, जो स्टेश पर पहले आया था मगर जो लोग उस शो में लेट आएंगे, जिनोंने शुरूआत मिस की वे आके देखेंगे कि डांस और डांसर एक हो चुके है डांस और डांसर, दोनों एक है, समझ में नहीं आ रहा है कि कौन है, उस डांस में है कौन, डांस तो दिख रही है, और डांसर नहीं दिख रहा ऐसी अवस्था होती है, जिनको वह दृष्टिकों नहीं है देखने का, या जो लेट आए जो लेट आए, उनको कुछ बताया जाए, जिनोंने शुरुवात देखी, यानि शिवरात्री के दिन exactly क्या हुआ जिनको वह पता है, वे ये रहस्य समझ सकते है लेट आने वालों को मनन करना होगा, कि डांसर को कैसे देखना है, मन देखना चाहता है मन को बाजू में रखकर कैसे दर्शन करे, शिव दर्शन कैसे हो इस उधारन में समझ में आया, कि डांसर नहीं दिखता जब डांस इतनी तीवर गती पर आ जाती है, तंडव निर्त्य होता है, नट्राज निर्त्य होता है तो डांसर दिखना बंद हो जाता है, सिर्फ डांस दिखती है सिर्फ पुरकर्ती दिखती है, सिर्फ पारवती दिखती है, सिर्फ शक्ती दिखती है असली चीज जो उसमें है, वह गायव हो जाती है, वो दिखना बंद हो जाती है और जब तक कोई इशारा न करे, कि जो डांस है, इसके अंदर एक डांसर है ये इतनी तिव्रगति से हो रहा है दोनो एक हो चुके है अर्द, नारिश्वर, चित्राव देखते हो शु है, शक्ती है ओम है, उमा है दोनो एक हो चुके है और जो वे दुरिष्टी कुण रखते है वे पकड़ पाएंगे कि ये दोनो एक है मर फिर भी दो बनकर अभिव्यक्ति कर रहे है अगर यह नहीं होता तो जो परकट हुआ है वह परकट नहीं होगा जैसे कोई दान्सर स्टेश पर डान्स कर रहा हो और जो थाप पढ़ रही स्टेश पर पढ़ का जा रहा है तो उस वाइब्रेशन से स्टेश के चारों तरफ बल्ब लगाए होंगे वो जल उड़ते है अलग-अलग तरफ के बल्ब जलेंगे निर्थे की हर ताल पर बल्ब जलेंगे और उन सभी बल्बों की गती इतनी तीवर होगी कि एक साथ कुछ दिखाई देगा जैसे आप देखते हो नो बल्बों के साथ कुछ अब्द लिखकर आते है लाइटनिंग जलती है आपने देखा होगा कुछ शब्द दिखाई देते है कुछ पिक्चर्स दिखाई देती है इसको और आसान उदारन से समझे कि अगरवत्ती जलती हुई लेते हो आप और जोर से गोल गुमाते हो तो एक वर्तुल दिखता है गोल दिखता है शुन्य दिखता है एक शुन्य मूर्ती दिखती है शिवलिंग दिखता है ये जो गोल दिख रहा है आप जानते कि गोल है नहीं जिसने स्टार्ट की अगरवत्थी गुवाना उसको पालो में गोल है नहीं ये प्रयोक तो हरे ने करके देखा ही है दिवाली में करते है और ऐसे भी जब अगरवत्थी के साथ बच्चे खिलते है तो ऐसे प्रयोक करते ही है कि देखो कैसे पूरा गोल दिख रहा है आश्चर लगता है, मैजिक लगता है, लीला लगती है कि ये कैसे क्या है? क्योंकि जिनोंने शुरुआत में देखा तो एक बिंदू था मात्र एक बिंदू था, एक जलता हुआ चैतन्य चोटा सा बिंदू, मगर जो वो वाइबरेट हुआ, यानि निर्थ्य में आया शिव जब एक्षन में आया तो कुछ प्रिकट हुआ, अगर वो निर्थ्य बंद करें तो क्या होगा? जो प्रकट हुआ है बंद होगा यानि अगर आप गोल गुमाना बंद कर दोगे तो क्या होगा सब गायब हो जाएगा संसार गायब हो जाएगा और मात्र शिव बचेगा शक्ती गायब है शक्ती यानि जोर से हम गुमा रहें शक्ती लगा रहें शक्ति की वज़े से ये दिख रहा है संसार जो है जो प्रकट हुआ है श्व के निर्त्य के साथ वो इसलिए दिख रहा है क्योंकि स्पीड है बिन्दू को जब गती मिलती है शक्ति मिलती है तो संसार तयार होता है और उस संसार में उस अगरबत्ति के उस हिस्से को देखना हो यदि आपको तो आपको कौन सा नौलेज चाहिए आपको नौलेज चाहिए तो आप हर जगे शीव देख सकोगे इतने लोग देखेंगे आपको संसार में मगर आपको मालम है एक ही चीज है जो वाइबरेट हो रही है जिसकी तरंग में ये सब हो रहा ये गहरा रह से हम जल से जल समझ जाएं क्या समझ जाएं कि जो भी देखोगे तो आप उसके background में कौन है कौन निर्थे कर रहा है फिल्म में देखोगे किसी फिल्म स्टार को निर्थे करते हुए तो आप कहोगे यह तो निर्थे कर रहा है और उसके पीछे भी एक और निर्थे चल रहा है इस वज़े से यह दिख रहा है वो नहीं होता तो यह नहीं दिखता है हर निर्थे के विज़े एक और बड़ा निर्थे चल रहा है अगर शिव का निर्तिय नहीं चल रहा होता तो ये निर्तिय नहीं दिखता जो भी निर्तिय आप देखते हो मर उसके पीछे एक और निर्तिय है जो शिव के भगत है, चतन्य के भगत है असली चीज के भगत है, सेल्फ के वे उसका ही निर्तिय देखते है सामने में वाला कुछ भी कह रहा है मर उनको वही दिखाई दे रहा है क्या निरते जल रहा है क्या बड़ी आभयोकती जल रही है उनको जो आनन्द आ रहा है वह डांस देखने का वह लीला देखने का सिर्फ इस वज़े से क्योंकि उन्होंने शिव को आराम की अवस्ता में भी देख लिया अपने अंदर उस मौन में शिव को आराम की अवस्ता में भी देख लिया जब डांस नहीं थी हर गहरी नीन में आप उस अवस्ता में होते हो मगर सुबह कुछ याद नहीं रहता ना ही किसी ने समझ दी है के हम कुछ मनन कर पाए समाधी में लोग शिव का दर्शन करते है यनी आँख से देखते है ऐसा नहीं वह आनुभाव करते है जिन्होंने वह आनुभाव कर लिया जिनको समझ आ गई, कन्विक्शन हो गई वह हर निर्थे के पीछे आसली निर्थे देखेंगे वह फिल्म भी देखेंगे तो फिल्म देखते वक्त फिल्म जिस स्क्रीन पर चल रही है देखो आपको एक फिल्म दिखाई जा रही इस फिल्म में क्या दिखाई जा रहा है सकता है कि एक श्क्रीन है, एक पर्दा है अस्क्रीन तेखा ही आपको पर्दे कीसिन तिहाई लाए…. व्यों, एक पर्दे की शुटिंग है… आमें तार्दे की शुटिंग जाएं、 और वहीं आपको पर दिखा है तो आप कहेंगे ये दिख रहा है पर इसके पीछे एक और स्क्रीन है वो पर्मनेंट है ये स्क्रीन आएगी जाएगी ये पर्दा आएगा जाएगा ये पर्दा बादा बन सकता है असली परदा न समझ ले उसको जो फोटो है स्क्रीन डप फोटो है कहीं आप उसको ही असली सत्य न समझ ले मन में लोग जो उलज जाते है बुद्धी में जो लोग उलज जाते है ग्यान का दावा करने लग जाते है 99 प्रतिशत उसमें उलज जाते है ज्ञान के शब्दों को ज्ञान समझ लेते है शिव को बिना जाने तो शिव का निर्थिय अगर देखने लग जाओगे तो आनन्द होगा आनन्द जिस वजह से शिव ने निर्थिय शुरू किया उस महा शिवरातरी में क्या हुआ शिव ने निर्थ्य करना क्यों decide किया लोगों के सवाल आते हैं न क्यों जगत बनाया संसार बनाया क्या जरूरत थी इंसान बुद्धी से जरूरत की बाशा ही समझता है जो जरूरत है वही करो जो नहीं है जरूरत मत करो पर समझा ही नहीं कि आनन से कुछ चीज़े आती है आनन जिनका कारण होता है और किसी कारण से नहीं किया जा रहा है अभियक्ति की जा रही है कुछ ज्याना है कुछ रहस से खुले है इस वज़े से आनंद चल रहा है शिव ने निर्थे करना शुरू किया और वह निर्थे आज सब को दिख रहा है और यह पता नहीं था तो आप शिव का निर्थे करके नहीं देखोगे बाहर जाओगे, बिल्डिंगें देखोगे, रोड देखोगे, गाड़ियां देखोगे तो यह नहीं कहोगे कि यह शिव का निर्थे है मगर अगर वह आँख है तो वो निर्थे दिखेगा क्या बढ़िया निर्ते चलना है, क्या लीला है, अनन्द लोगे, खुशी होगी अंदर से, आपका शरील भी निर्ते करना चाहेगा, ये क्यों होगा, जब रहस्य खुल जाएगा, और हम उपासना कर पाएं, शिव उपासना कर पाएं, यानि उनके गुणों पर मुनन कर उस निर्ते को समझने के लिए एक गूड रहस्य, एक गूड बात, कि शिव रात्री क्यों आती है, महा शिव रात्री क्यों आती है, महा शिव दिन क्यों नहीं कहा, महा शिव रात्री क्यों कहा, रात्री के साथ हम जल्दी समझ सकते हैं, उस अनुभाव की अवस्ता को जहा कुछ नहीं है वह अवस्ता समझने के लिए है दिन कहते तो सूरज चाहिए अब जब शिव अक्किला था तो सूरज कहां से आएगा हमारी भाषा में दिन है यानि सूरज है सूरज नहीं था संसार नहीं था तो सूरज नहीं था तो उस महा शिव रातरी में संसार क्रेट हुआ निर्थय हुआ परवति आई शक्ति आई निर्थय शुरू हुआ और संसार बना और जो लोग नहीं समझ पाएंगे ये बाते कहेंगे खा मखा निर्थय किया क्यों संसार बना नहीं बनता तो अच्छा होता जो दुखी है जहां ग्यान नहीं है जहां ग्यान हो कहेंगे अरे बहुत अच्छा हुआ यह बहुत अच्छा हुआ शु ने निर्ति किया यह बहुत अच्छा हुआ और जिनको समझने ही वो कहेंगे अच्छा होता निर्ति नहीं करता संसार नहीं बनता अगर उनसे पूछा जाए, कि आप कहते हो कि अच्छा होता संसार नहीं बनता, और संसार नहीं बनता, तो आपको कैसे पता चलता कि अच्छा हुआ कि नहीं हुआ संजार बना तो आप सोच तो बाते हो अच्छा हुआ की बुरा हुआ संजार नहीं बना होता तो क्या आप सोच बाते की अच्छा हुआ या अच्छा हुआ कहने वाला कौन होता असक वाकी अच्छा हुआ होता क्या वाकी अच्छा हुआ होता क्या अगर संसार नहीं बना होता बुद्धी से बले की बाते हैं न? बुद्धी पकट नहीं पाती सवाल तो करती है जट से बड़ जब उसके सवाल पर सवाल के जाता तो वो कहती है अरे हाँ इस तरह तो हमने सोचा ही नहीं तो शिव की आराधना वंदना जो करना चाहते है वे शिव के गुणों को समझे शिव की वह अवस्था समझे अपने अंदर ही समझे कि जब संसार नहीं था तब वह कैसा था तेज मौन की अवस्था में था तीसरी आँख खोली नहीं थी तेज आँख खोली नहीं थी वह आँख खोलने के साथ बहुत कुछ होना शुरू हो गया झाल शुरू हो गया